तो दोस्तों क्या आप लोग भी इस तरह कार नेम फोटो एडिटिंग करना चाहते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप इस तरह के फोटो को कैसे बना शकते हो, वो भी अपने मोबाइल से तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको अपने प्ले स्टोर या आप स्टोर को ओपन करना है और फिर वहाँ पर आपको सर्च करना है बिंग। तो ये app आ जाएगी, तो आपको इस app को डाउनलोड कर लेना है, तो ये app मेरे phone में पहले से ही डाउनलोड है, इसलिए इसमें update का option शो हो रहा है, तो डाउनलोड करने के बाद अब आपको इसको app को open करना है, उसके बाद ये open हो जाएगी, तो अब आपको यहाँ किनारे पर apps will option पे click कर देना है, उसके बाद यहाँ पर scroll down करके इस image generator वाले option पे click कर देना है, तो अब आपकी photo bus बनने ही वाली है, तो photo बनाने के लिए आपको इसी वीडियो के description में एक prompts मिलेगा, आपको simple से उसे copy करके यहाँ पर paste कर देना है, उसके ब पोई ही रहने देते हैं, उसके बाद अब आपको यहाँ नीचे scroll करना है, और your name वाले जगह पे अपने नाम को लिख देना है, तो example के लिए my यहाँ पर अंश नाम को लिख दे रहा हूं, उसके बाद आपको नीचे आना है, और यहाँ भी your name वाले जगह पर अपने नाम को लिख देना है, जिस नाम से आप फोटो बनाना चाहते हो, उसके बाद अब आपको create पर click कर देना है, तो ये यहाँ पर image बनना ready हो जाएगी, तो दोस्तो जब तक ये फोटो बन रही है, तब तक आप अगर चैनल पर नए हो, तो चैनल को subscribe और वीडियो को like जरूर से कर दें, तो कुछ देर के बाद ये फोटो बन कर तयार हो जाएगी, तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 4 image बन कर तयार हो गई है, तो अब आपको इसमें से जो भी फोटो अच्छी लगती है, आपको उसे डाउनलोड कर लेना है, फोटो को डाउनलोड करने के लिए आपको इ इसी नई वीडियो के साथ,